Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मेरे घर में दूध फट गया था तो मैंने सोचा चलो इसका कुछ मीठा बनाते हैं। तो इस तरह फटे हुए दूध को इसका पानी निकाल देंगे। पानी को तो हम फेंक देंगे और गाढ़े गाढ़े जो दूध है गाढ़ा फटा हुआ उसकी हम बनाएँगे मिठाई। तो इस तरह उसको बड़े छान के हाथों से दबा के इसका सारी पा, सारा पानी निकाल देंगे। इस तरह हाथों से दबाते हुए इसका सारा पानी निकाल दिया है। अब इसको वापस उसी दूध वाले भगोने में डाल देंगे और पानी को तो फेंक देंगे। अब इधर लिए मैंने एक कढ़ाई कढ़ाई में डाल देंगे इसको। मैंने गैस भी ऑन कर दिया है। अभी थोड़ी सी मलाई रखी थी मेरे घर में। वो क्या है, दूध जब भी गर्म करते हैं ना तो उसमें से मलाई जो रहती है उसको एक तरफ़ कर देते हैं। तो ये मलाई भी इसमें ऐड कर दूँगी मैं। और इसको चम्मच से इस तरह अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालूँगी मैं एक कटोरी मिल्क पाउडर। अगर आपके पास दो कटोरी मिल्क पाउडर है तो आप दो कटोरी मिल्क पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हो। फ़िलहाल मेरे पास एक ही कटोरी था तो मैंने इसमें एक ही कटोरी मिल्क पाउडर ऐड किया है। इसको बढ़िया से मिक्स कर लेना है। गुठला एक भी नहीं रहना चाहिए। और इसको धीमी आँच में ऐसे ही हिलाते रहना है, ताकि ये कढ़ाई से लगे नहीं। तो इस तरह से धीमी आँच पे, मीडियम, बिल्कुल धीमी भी नहीं, मीडियम आँच पे इस तरह इसको हिलाते हुए चलाना है। अभी तो फिर भी ठंडा है ये तो नहीं भी हिलाएँगे तो कोई नहीं, लेकिन अब जैसे ही गर्म हो जाए उसके बाद इसको हिलाते रहना है। हिलाना बिल्कुल भी बंद नहीं होना है। इस तरह से बढ़िया मिक्स करते हुए हिलाएँगे। ये बढ़िया से हिलाते हुए। पहली बार बनाई ऐसी मिठाई, लेकिन अच्छी लगी, बहुत ही अच्छी लगी। अब इसमें ऐड कर देंगे एक कटोरी नारियल का बुरादा। बिल्कुल छोटी कटोरी है मेरे पास, इससे मैं सारी सामग्री डाल रही हूँ। आप ऐसा नहीं सोचना कि बड़ी कटोरी से डाल दो आप मेरे पास, क्योंकि नारियल का बुरादा और मिल्क पाउडर तो फिर भी एक ज़्यादा डल जाएगा तो चल जाएगा, लेकिन शक्कर ज़्यादा नहीं डलनी चाहिए। तो इस तरह अच्छे से देखिए इसमें बुलबुले उठने लग गए हैं।
अब इसमें ऐड कर देंगे एक कटोरी चीनी। वही छोटी सी कटोरी है, इसमें ज़्यादा चीनी नहीं आती है, तीन से चार टेबल स्पून इतनी शक्कर है ये। तो इसको भी इसमें मिक्स कर देंगे और अच्छे से इस तरह हिलाते हुए चलाएँगे। वही मीडियम आँच है, आँच को तेज़ नहीं करना है तो इसी तरह मीडियम आँच पे हिलाते हुए उसको चलाते रहना है। तब ये तक, तब तक ये अच्छा सा गाढ़ा नहीं हो जाता। तो इस तरह हिलाते हुए चलाते रहना है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसी नई नई मज़ेदार वीडियो देखने के लिए। तो देखिए, ये अपनी मिठाई गाढ़ी होने लग गई है। इस तरह से हिलाते ही रहना है जब तक ये और अच्छे से गाढ़ी नहीं हो जाती। बिल्कुल फास्ट फास्ट हिलाना है, क्योंकि जितना गाढ़ा होता जाएगा उतना ही कढ़ाई के लगने का ज़्यादा डर रहता है। नीचे से जल जाएगा, फिर जली जली स्मेल आएगी, तो इसलिए इस तरह से हिलाना बंद नहीं करना है और हिलाते ही रहना है। तो ये देखिए हल्का हल्का सा गाढ़ा होने लग गया है, ये बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है। अब इसको बड़े चम्मच से इस तरह दबा देंगे ताकि एक दो गट अगर गुठले रह भी गए हों तो वो अच्छे से मिल जाए, मिक्स हो जाए इसमें। तो ये बढ़िया से गाढ़ा हो चुका है। अब इसकी गैस को, फ्लेम को बंद कर देंगे और इसी तरह मिक्स कर कर थोड़ी देर एक तरफ रख देंगे ठंडा होने के लिए। तो ये मैंने हिलाना बंद कर दिया। अब इसको ठंडा होने के लिए एक तरफ रख दिया था। तो ये देखिए बिल्कुल ठंडा होने के बाद बिल्कुल ही गाढ़ा हो गया है। अब इसको हाथों से इस तरह से चम्मच का भी छुड़ा के हाथों से बढ़िया मसल लेना है। तो ये देख सकते हो, इस तरह हाथों से बढ़िया मसल लेना है और मसल कर बढ़िया सा ये बहुत ही टेस्टी बनी है। और इस तरह से थोड़ा सा लेके एक पेड़ा बना लेंगे। तो इस तरह एक एक करके ये पेड़ा बनके तैयार हो चुका है। इसी तरह एक एक करके पूरे मिठाई के पेड़े बनाएँगे। तो इस तरह से एक एक करके देखिए मैं बना रही हूँ।
तो ये अपने पेड़े अच्छे से बन के तैयार हो चुके हैं। अब इसको मैं किशमिश से गार्निश कर दूँगी। आप चाहो तो बादाम, काजू, पिस्ता किसी से भी गार्निश कर सकते हो। फ़िलहाल मैं इनको इस तरह से किशमिश से गार्निश कर रही हूँ। तो ये अपने फटे हुए दूध के पेड़े तैयार हो चुके हैं। देखिए, देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं। खाने में भी उतने टेस्टी है। एक बार अगर आप बना के देखोगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। और बनाना, देखना कैसे लगे, कमेंट करके ज़रूर बताना। Thanks watching for my video.